नमस्कार, ADMINISTRATIVE ACADEMY के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम काफ़ी दिनों के बाद ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि B S C part one, part two, part three के एग्ज़ाम शुरू ही होने वाले हैं और B S C part one के फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम चल रहा है। आज हम B S C second year के फर्स्ट पेपर की टैक्सोनॉमी की कुछ फैमिली पर डिस्कशन करेंगे आपसे। आमतौर पे बॉटनी का जो बॉटनी B S C second year का फर्स्ट पेपर है और एमएससी फाइनल ईयर में ये सेकंड पेपर है, जिसमें फैमिली ज़्यादा पढ़नी होती है, जिसको हिंदी में कुल कहते हैं, और फैमिलीज का डिस्क्रिप्शन कैसे किया जाता है इसके बारे में हम आपको एक डिटेल जानकारी दे रहे हैं और इसके आधार पर आप फैमिली को बहुत अच्छी तरह से एग्जामिनेशन में अच्छी तरह तैयार कर सकते हैं। तैयार करने के क्या-क्या तरीके हैं, कैसे आप तैयार करेंगे, क्योंकि जब ज़्यादा फैमिली होती है और सारी फैमिली के कैरेक्टर एक दूसरे से मिक्स होते हैं तो आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल हो जाता है और एग्जामिनेशन में उसके कैरेक्टर को लिखना मुश्किल हो जाता है। तो आज इसी पॉइंट पर हम B S C second year के फर्स्ट पेपर और M S C final year botany के सेकंड पेपर की बात करेंगे। तो सबसे पहले जैसे फैमिली के जो भी टर्म होते हैं, टैक्सोनॉमिकल टर्म, वो आप सभी लोग पढ़ चुके होंगे और जानकारी होगी कि टैक्सोनॉमी में कौन-कौन से टर्म इस्तेमाल होते हैं, सब टर्म की मीनिंग क्या होती है, उनका सिंबल क्या होता है। तो आज इसी प्रोसेस में हम सबसे प्रिमिटिव फैमिली मतलब डाइकॉटिलेडन्स और मोनोकॉटिलेडन, डाइकॉट की जो पहली फैमिली है, जो सबसे प्रिमिटिव फैमिली माना जाता है, जिसको एंजियोस्पर्म की सबसे लोवेस्ट फैमिली मानी जाती है, उसे हम Ranunculaceae के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले हम Ranunculaceae फैमिली को डिस्क्राइब करेंगे। Ranunculaceae, ये डाइकॉट, डाइकॉटिलेडन जिसको हिंदी में द्विबीजपत्री कहते हैं, डाइकॉटिलेडन की सबसे प्रिमिटिव फैमिली मानी जाती है on the basis of characteristic के आधार पर। इसके अंदर जो भी कैरेक्टर्स हैं, इस फैमिली की जो भी प्लांट्स होते हैं, उनका जो भी कैरेक्टर होता है वो एंजियोस्पर्म के लोअर कैरेक्टर को यानी प्रिमिटिव कैरेक्टर को फॉलो अप करते हैं। इस वजह से इन्हें सबसे प्रिमिटिव फैमिली मानी जाती है। तो फैमिली लिखने के बाद दो तीन तरीके हैं इसको डिस्क्राइब करने के। पहला तरीका ये है कि आप अगर फील्ड में गए हैं, प्लांट को देख रहे हैं, प्लांट के कैरेक्टर को देखिए, कैरेक्टर को लिखते जाइए और लास्ट में ये पता करिए कि डाइकॉट है या डाइकॉट के अंदर जो ग्रुप आता है उसके अंदर आता है, किस सीरीज के अंदर आता है, किस आर्डर के अंदर आता है।
और दूसरा ये है कि जब आप थ्योरी पढ़ते हैं तो थ्योरी में आपको ये पता होना चाहिए कि किस फैमिली के इम्पोर्टेंट कैरेक्टर क्या हैं और उस इम्पोर्टेंट कैरेक्टर के आधार पर उन्हें किस क्लास में, किस ग्रुप में, किस फैमिली में और किस आर्डर में रखा गया है। तो अगर आप Ranunculaceae फैमिली को बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन के आधार पे क्लासीफाई करेंगे अगर, तो सबसे पहले जो क्लास है इसका क्लास आपका है डाइकोटिलेडन्स। डाइकोटिलेडन्स डाइकोटिलेडन्स क्या है? डाइकोटिलेडन्स को आप हिंदी में द्विबीजपत्री कहते हैं और इसका जो टेक्सोनॉमिकल कैरेक्टर है, जो मार्फोलॉजी के आधार पर इसको आप आइडेंटिफाई करते हैं, उसमें अगर फ्लावर पेंटामेरस हो, मतलब कैलिक्स कोरोला और एंड्रोसियम के जो व्हर्ल्स में पाँच पाँच के नंबर में हो या पाँच पाँच के व्हर्ल में हो तो पेंटामेरस होगा। रेटिकुलेट विनेशन हो तो उसको हम डाइकॉट की कैटेगरी में रखते हैं। इंटरनल कैरेक्टर आप देखते हैं तो एम्ब्रियो टू कॉटलेडन हो, जैसे चना है, मटर है, या अगर आप इंटरनल कैरेक्टर और देखते हैं तो वेस्कुलर बंडल जिसमें ओपन हो और रिंग में अरेंज हो, ये सारे कैरेक्टर्स हैं डाइकॉटिलेडन्स के। अब डाइकॉटिलेडन्स को तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया और ये तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया है किस आधार पे? On the basis of free and fusion के आधार पे। तो डाइकॉटिलेडन्स का जो पहला ग्रुप है जिसको हम पॉलीपेटली कहते हैं, तो Ranunculaceae को पॉलीपेटली ग्रुप में रखा गया है। इसलिए रखा गया है कि इसमें जो पेटल्स पाए जाते हैं जिसको हम कोरोला कहते हैं, वो फ्री होते हैं, मतलब एक दूसरे से ज्वाइंट नहीं होते। इसके बाद ग्रुप के बाद आता है सीरीज। सीरीज क्या है इस Ranunculaceae की? सीरीज इसकी है थैल्मीफ्लोरी। थैल्मीफ्लोरी इसलिए कहा जाता है, फ्लोरी मतलब हो गया फ्लावर, थैल्मी हो गया थैल्मस। फ्लावर के बेस पर थैल्मस प्रेजेंट होता है, इस वजह से इसको हम थैल्मीफ्लोरी सीरीज में रखते हैं। और आर्डर जो इसका है वो रेनेल्स है। डाइकॉट का जो सबसे प्रिमिटिव आर्डर है वो आपका रेनेल्स है। तो ये क्लासिफिकेशन है बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग Ranunculaceae फैमिली का ये आपका क्लासिफिकेशन है। अब क्लासिफिकेशन लिखने के बाद उसे डिस्क्राइब किया जाता है। आप इस तरह से आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
और डिस्क्राइब किया जाता है on the basis of character के आधार पर कि कैसे उस फैमिली को हम आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे कैरेक्टर को लिखेंगे। तो क्लासिफिकेशन ज़्यादातर कैरेक्टर को क्लियर कर देता है। डाइकॉटिलिडन्स है, इसका मतलब ये हो गया कि ये द्विबीजपत्री पौधा है। इसके अंदर पांच, पांच के वर्ल होंगे, पांच कलिश, पांच कोरोला, पांच एंड्रोसियम के। पॉलीपेटली यानी पेटल्स फ्री होंगे। थैल्मीफ्लोरी है यानी इसके बेस पर, फ्लावर के बेस पे थैलमस प्रेजेंट होगा। और आर्डर इसका रेनेल्स है जो सबसे प्रिमिटिव आर्डर माना जाता है, जिसमें सारी चीज़ें फ्री ज़्यादातर पाई जाती हैं। अब इसके बाद जो है हम इस फैमिली को डिस्क्राइब करें तो इसका डिस्क्राइब करने का जो तरीका है वो है कि सबसे पहले इस फैमिली के डायग्नोस्टिक फीचर को लिखा जाता है। डायग्नोस्टिक फीचर का कॉन्सेप्ट ये है कि इस फैमिली के जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर क्या हैं जिसके आधार पर इस फैमिली को पहचाना जाता है। डायग्नोस्टिक फीचर्स, किस आधार पर इस फैमिली को आप आइडेंटिफाई करेंगे कि ये कैरेक्टर है इसलिए ये फैमिली है। तो आमतौर पर कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर को ही हम लोग लेते हैं। इसमें जो पेटल्स होता है वो फ्री होता है, साथ ही साथ इसका फ्लावर जो होता है वो हाइपोगाइनस होता है। हाइपोगाइनस का कॉन्सेप्ट ये है कि गाइनिशियम यानी ओवरी वाला पोर्शन जो है ऊपर रहेगा, उसके नीचे से कैलिस कोरोला अराइज होंगे। इसका जो सबसे इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर होता है कि इसमें जो, अ, स्टेमेंस होते हैं वो इनडिफिनिट होते हैं। स्टेमेंस इनडिफिनिट होते हैं। Stamens indefinite, this is the most important character. ये लार्ज नंबर में स्टेमेंस पाए जाते हैं। और इसके साथ साथ इसमें जो कार्पेल्स होता है वो फ्री होता है, यानी एपोकार्पस कंडीशन पाई जाती है, कार्पेल्स फ्री। और इसमें जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर एक और है जिसमें मार्जिनल प्लेसेंटेशन होता है। मार्जिनल प्लेसेंटेशन, मार्जिनल प्लेसेंटेशन पाया जाता है, this is the important character. इसके साथ साथ इसके कार्पेल्स भी न्यूमरस होते हैं।
और इस फैमिली के ज़्यादातर जो मेंबर आपको हर्ब्स ही मिलेंगे, हर्ब्स। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर में आपका आता है स्टेमन इंडिफिनिट होते हैं, एपोकार्पस कंडीशंस होती है, कार्पल्स फ्री होते हैं, मार्जिनल प्लेसेंटेशन होता है, this is the most important character, carpels numerous होते हैं और फ्लावर के बेस पर थैलेमस प्रेजेंट होता है। तो सबसे पहले किसी भी फैमिली को आप डिस्क्राइब करते हैं तो उसके डायग्नोस्टिक फीचर को डिस्क्राइब किया जाता है और उसके बाद फैमिली को डिस्क्राइब करने का जो कॉन्सेप्ट इसके बाद आता है, आप ये अगर हाईलाइट कर दें डायग्नोस्टिक फीचर्स में तो एग्जामिनर को ये पता चल जाता है कि विद्यार्थी को इस फैमिली के इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर क्या-क्या हैं उसकी जानकारी है। इसके बाद फैमिली को डिस्क्राइब करने की दो और हेडिंग्स हैं। पहला है कि प्लांट, किसी भी फैमिली का जो प्लांट्स आता है उस प्लांट को हम दो कैरेक्टर में रखते हैं। एक कैरेक्टर होता है वेजिटेटिव कैरेक्टर, जिसमें आप प्लांट के वेजिटेटिव यानी रूट, स्टेम, लीव्स को डिस्क्राइब करेंगे। और जो दूसरा कैरेक्टर होता है जिसको हम रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर कह सकते हैं, रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर कह सकते हैं या फ्लोरल कैरेक्टर कह सकते हैं। तो अगर आप इसके कैरेक्टर पर आइए तो पहला आपको हो गया वेजिटेटिव और दूसरा है आपका फ्लोरल कैरेक्टर। तो अब देखिए वेजिटेटिव कैरेक्टर है। वेजिटेटिव कैरेक्टर में क्या क्या है, हैबिट है, roots, stem and leaves. Habit का कॉन्सेप्ट ये है कि ओवरऑल ग्रास मॉर्फोलॉजी क्या है, तो एनुअल और पेरिनियल है, हर्ब है ये, टैप रूट पाई जाती है इसके अंदर मोस्टली, कभी कभी कुछ प्लांट में ट्यूबरस रूट भी होती है। हर्बेशियस है स्टेम इसका, हर्बेशियस मतलब होता है नॉन वुडी, इरेक्ट, कभी कभी स्टेम इसका सीधा भी होता है, कभी ब्रांचिंग होती है। और कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिसमें ये क्लाइंबिंग होते हैं। आप लीव्स देखिए, लीव्स मोस्टली इसकी सिंपल लीफ होती है, मतलब ये लीफ जो है लीफलेट में डिवाइडेड नहीं होती। और लीफ का जो अरेंजमेंट होता है अपोजिट या कभी-कभी अल्टरनेट होता है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जिसमें अपोजिट, अल्टरनेट या ओवरऑल फॉर्म में पाए जाते हैं।
तो ये आपके वेजिटेटिव कैरेक्टर। अब इसके बाद अगर आप लीफ देखते हैं तो लीफ में जो वेनेशन होता है वो रेटिकुलेट वेनेशन होता है, लेकिन कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें संभावना ये हो सकती है कि यूनिकॉस्टेट या मल्टीकॉस्टेट में डिवाइडेड होते हैं। रेटिकुलेट वेनेशन का कॉन्सेप्ट यही है कि जिसको हिंदी में आप जालिकावत शिरा विन्यास कहते हैं। This is the important character of dicot. तो एक तरीके से एक सामान्य कैरेक्टर है ये। आप जो यूनिक कैरेक्टर जो होता है, कुछ प्लांट क्लाइंबिंग होते हैं तो यूनिक कैरेक्टर के आधार पे आप ये कॉमन कैरेक्टर है, इस कॉमन कैरेक्टर को आप ऐसे डिस्क्राइब कर सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग फ्लोरल कैरेक्टर को डिस्क्राइब करेंगे। अब फ्लोरल कैरेक्टर की बात करते हैं तो फ्लोरल कैरेक्टर में आपका सबसे पहले इन्फ्लोरेसेंस आता है, जिसको आप हिंदी में पुष्पक्रम कहते हैं। यानी इस प्लांट में, यानी इस फैमिली के जो भी प्लांट हैं उसमें फ्लावर का अरेंजमेंट क्या होता है, तो फ्लावर के अरेंजमेंट को ही हम इन्फ्लोरेसेंस या पुष्पक्रम कहते हैं। तो Ranunculaceae फैमिली में जो मैक्सिमम फ्लावर्स होते हैं जो वो मोस्टली सॉलिटरी टर्मिनल होते हैं। सॉलिटरी टर्मिनल का एक सिंगल फ्लावर पाया जाता है, लेकिन कुछ ऐसे भी प्लांट हैं इस फैमिली के जिसमें ये एगिलरी भी होते हैं, कुछ में रेशीम होते हैं और कुछ ऐसे भी हैं जिसमें साइमोज है। लेकिन मोस्ट ऑफ द जो इस फैमिली के प्लांट हैं उनमें जो फ्लावर का अरेंजमेंट होता है वो मोस्टली सॉलिटरी टर्मिनल होते हैं। मतलब इस तरह से एक्सिस पर, एक्सिस पर एक सिंगल फ्लावर निकला होता है, इसको हम सॉलिटरी टर्मिनल कहते हैं। अब इसके बाद फ्लावर की बात करते हैं। फ्लावर प्लांट का एक ऐसा पार्ट है जहाँ से फ्लोरल फार्मूला की भी शुरुआत होती है। तो फ्लावर क्या है? आप सपोज that flower, ये, ये फ्लावर है अगर, तो अगर इसी फ्लावर को आप डिस्क्राइब कर रहे हैं, इस फ्लावर को, तो सबसे पहले इसके बेस से डिस्क्राइब करना होगा। तो अगर इसके बेस पर स्टॉक पाया जा रहा है तो उसको पेडिसिलेट कहते हैं। तो Ranunculaceae फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं उसमें जो मैक्सिमम फ्लावर पाए जाते हैं वो सब पेडिसिलेट होते हैं, मतलब इसमें डंठल पाया जाता है फ्लावर में, पेडिसिलेट होते हैं। ई ब्रैक्टिएट होते हैं। ई ब्रैक्टिएट का मतलब ये है कि फ्लावर के बेस पर ब्रैक्ट नहीं होता। ब्रैक्ट मतलब यहाँ पे बेस पर एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता है, इसको ब्रैक्ट कहा जाता है। अगर ये प्रेजेंट है तो ब्रैक्टिएट होगा, ये अगर एब्सेंट है तो ई ब्रैक्टिएट कहा जाएगा। तो Ranunculaceae फैमिली के जो मेंबर्स हैं उसमें ये ब्रैक्ट नहीं होता, इसलिए इनको ई ब्रैक्टिएट कहा जाता है।
रेयरली ब्रैक्टिएट हो सकता है कि जैसे एक फैमिली में बहुत सारे प्लांट हैं, एक आदमी अगर ये डेवलप हो गया तो उनको रेयरली कहा जाता है, उनको आमतौर पे उसके कैरेक्टर में कंसीडर नहीं किया जाता है। एक्टिनोमार्फिक है ये। एक्टिनोमार्फिक का मतलब ये है कि जिसको आप दूसरा नाम इसको बोलते हैं कि ये रेगुलर है। एक्टिनोमार्फिक मतलब इस फ्लावर को अगर आप इक्वल पार्ट में डिवाइड करें, बीचों बीच से दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए, किसी प्लेन से आप डिवाइड करें अगर आप, तो इक्वल पार्ट में अगर डिवाइड होता है तो ऐसे फ्लावर को एक्टिनोमार्फिक कहा जाता है। तो इस फैमिली के जो भी मेंबर्स हैं उसमें अगर फ्लावर देखेंगे आप तो वो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। या आप ऐसे देख के बता सकते हैं कि अगर उस फ्लावर के जो फ्लोरल पार्ट हैं वो इक्वल साइज के हैं अगर, तो इक्वल साइज के अगर हैं तो उन्हें मान लिया जाता है कि कहीं से आप डिवाइड करोगे इक्वल हाल में डिवाइड हो जाएगा, तो उसको एक्टिनोमार्फिक कहा जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कि एक्टिनोमार्फिक है, ये पेडिसिलेट है, ये ब्रैक्टिएट है। और ये आपका हर्माफ्रोडाइट है। हर्माफ्रोडाइट का मतलब ये है कि ज़्यादातर प्लांट में मेल और फीमेल सेक्स आर्गन एक ही फ्लावर में होते हैं, यानी एंथीरिया मतलब आपका एंड्रोशियम और गाइनोशियम दोनों प्रेजेंट होता है। लेकिन कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें ये दोनों एक साथ नहीं होते बल्कि यूनिसेक्सुअल होते हैं, तो ये रेयर है, मोस्टली जो है आपका हर्माफ्रोडाइट ही होता है। और <clears throat> फ्लावर आपका जो है वो हाइपोगाइनस होता है। हाइपोगाइनस का मतलब ये है कि ओवरी के नीचे से कैलिस कोरोला राइज होते हैं। ओवरी आपकी सुपीरियर मिलेगी, ये ओवरी का कॉन्सेप्ट तो ओवरी वाले प्रश्न पढ़ेंगे। ये यहाँ पे हाइपोगाइनस वर्ड लिया जाता है। और पेंटामेरस होते हैं, ये पेंटामेरस होते हैं मतलब पांच कैलिस पांच कोरोला और पांच एंड्रोशियम पाँच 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 के नंबर में होते हैं। और इसके साथ साथ और <clears throat> ये फ्लावर के इम्पोर्टेंट कैरेक्टर आएंगे आपके। और इसके बाद हम लोग देखते हैं इसके अगले फ्लोरल कैरेक्टर के बारे में। और फ्लावर का पहला वर्ल जिसको आप कैलिक्स कहेंगे, इस फैमिली के जो मैक्सिमम मेंबर होते हैं उस मेंबर में कैलिक्स और कोरोला में कोई डिस्टिंक्शन नहीं होता, यानी दोनों एक ही तरह से दिखाई देते हैं ज़्यादातर प्लांट में। आ, लेकिन जो कैलिक्स होते हैं मोस्टली फाइव होते हैं, फाइव सेपल्स होते हैं। और ये पॉलीसेपलस होगा, मतलब सेपल्स फ्री होंगे।
कैडुकस होता है। कैडुकस का मतलब ये है कि फ्लावर बनने के बाद तुरंत ये फॉल ऑफ कर जाता है सेपल्स। और इसका जो एस्टिवेशन होता है, खासकर जो अरेंजमेंट होता है फ्लावर में सेपल्स का, वो आपका कहलाता है, इसको आप इम्ब्रिकेट या वाल्वेट एस्टिवेशन होता है, इम्ब्रिकेट और वाल्वेट। तो कैलिस के पांच ये मोस्टली फाइव सेपल्स होते हैं, क्योंकि पेंटामेरस पॉलीसेपलस होते हैं, सेपल्स फ्री होता है। कैडुकस होते हैं कि मतलब ये फ्लावर बनने के बाद फॉल ऑफ कर जाते हैं। इम्ब्रिकेट और वाल्वेट एस्टिवेशन होता है कि इम्ब्रिकेट में पांच सेपल्स होते हैं, एक दूसरे को ओवरलैप किया रहता है। और वाल्वेट में क्या होता है कि पांच सेपल एक दूसरे से मार्जिन पे टच रहते हैं। तभी कोरोला है, कोरोला में फाइव पेटल्स होते हैं या पेटल्स इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। पॉलीपेटलस होता है, सारे पेटल्स फ्री होते हैं। कैडुकस होगा, ये भी फ्लावर बनने के बाद फॉल ऑफ कर जाता है। इम्ब्रिकेट और वाल्वेट एस्टिवेशन और नेक्टर प्रेजेंट होता है, nectar is present at the base of petals. जो पेटल्स है, पेटल्स के बेस पर नेक्टर सिक्रेटिंग ग्लैंड होती है, जिसको हम नेक्टरीज कहते हैं, वो प्रेजेंट होता है। ये इसके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर आपके कोरोला के हो गए। फाइव पेटल्स, उनकी फ्लावर पेंटामेरस है, पेटल्स सारे फ्री होते हैं, कैडुकस होता है मतलब फॉल ऑफ कर जाता है, इम्ब्रिकेट और वाल्वेट एस्टिवेशन होगा, नेक्टरी प्रेजेंट होता है at the base of petals के। तो ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर आपके कोरोला के हो गए। तो अब ये एंड्रोशियम है। एंड्रोशियम देखिए, इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कि ये स्टेमन इंडेफिनिट होते हैं, लार्ज नंबर में स्टेमन्स होते हैं, पॉलीएंड्रस होते हैं, मतलब सारे स्टेमन एक दूसरे से फ्री होते हैं, स्पायरली अरेंज होते हैं। एंथर इसका जो है डाइथीकस होता है, टू सेल्ड एंथर होता है। एक्सट्रोज मतलब इसका जो डिहिसेंस होता है एंथर का, वो आउटसाइड पेरीफेरी अंदर फ्लावर होता है। एडनेट होता है, एडनेट का कॉन्सेप्ट ये है कि इसका जो, अ, फिलामेंट होता है वो होल रनिंग करता है आपके एंथर पर। गाइनिशियम आपका ये polycarpal is the most important character इस फैमिली का है। न्यूमरस कार्पल्स होते हैं, ज़्यादा कार्पल्स होते हैं, सारे कार्पल्स एक दूसरे से फ्री होते हैं, जिनको एपोकार्पस कहा जाएगा। ओवरी सुपीरियर होती है क्योंकि हाइपोगैनस फ्लावर होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इसका जो है कि मार्जिनल प्लेसेंटेशन होता है। प्लेसेंटेशन जो होता है इसका मार्जिनल होता है। और लास्ट में फ्रूट है, फ्रूट जो इसका होता है वो एग्रीगेट फ्रूट होता है।
तो ये आपका, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। This is the most important character को आप डिस्क्राइब करिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर में देखिए एंड्रोसियम हमेशा याद रखिए, स्टेमन इंडेफिनिट, डाइथीकस होते हैं, पॉलीएंड्रस होते हैं मतलब ज्वाइंट नहीं होंगे, पॉलीकार्पलरी है, एपोकार्पस है, ओवरी सुपीरियर होगी, मार्जिनल प्रेजेंटेशन होगा और लास्ट में फ्रूट जो है एग्रीगेट। अब इसके बाद हम लोग फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम की बात करेंगे। आप ये देखिए फ्लोरल फार्मूला है फैमिली का। फ्लावर चूँकि ब्रैक्टिएट होता है, आप ब्रैक्ट ई बी आर ना लिखें तब भी चल जाएगा। फ्लावर एक्टिनोमार्फिक है, बाइसेक्सुअल है, हर्माफ्रोडाइट है। के फाइव मतलब सेपल्स कैलिक्स जो होते हैं पांच होते हैं, फ्री होते हैं इसलिए ब्रैकेट नहीं लगाया जाएगा। कोरोला पॉलीपेटलस होते हैं, पांच हैं, पेंटामेरस हैं तो पांच लिख दिया गया, फ्री होते हैं इसलिए ब्रैकेट नहीं लगाया जाएगा। एंड्रोसियम इंडेफिनिट होता है, फ्री होता है, नहीं पॉलीएंड्रस होता है तो यहाँ ब्रैकेट नहीं लगेगा। गाइनिशियम आपका ये भी इंडेफिनिट होता है, ढेर सारे होते हैं, और इसकी जो ओवरी होती है सुपीरियर होती है, तो सुपीरियर ओवरी का निशान यहाँ पर लगेगा आपका। और इसी के साथ साथ आपका ये आपका फ्लोरल डायग्राम है। फ्लोरल डायग्राम जो है वो आप देखिए, यहाँ पर एस्टिवेशन इम्ब्रिकेट या वॉल्वेट बना सकते हैं। आप किसी भी स्पेसिफिक प्लांट का नहीं बना हुआ है। इम्ब्रिकेट अगर आप बनाएंगे तो ये जो पांच सेपल्स हैं इसमें दो, इसमें क्या होगा कि एक इंटरनल होगा, एक एक्सटर्नल होगा, बाकी जो होते हैं तीन पार्टली एक्सटर्नल पार्टली इंटरनल होते हैं। तो यह पहला वर्ल आपका हो गया सेपल्स का, पांच हैं। ये दूसरा वर्ल है आपका पेटल्स का, पांच हैं। ये इसके बाद आपका आता है एंड्रोशियम। एंड्रोशियम जो है डाइथीकस है, एंथर जो है डाइथीकस होता है। इसको बनाने का तरीका एक ये है और एक तरीका आप ये है कि आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं। ये टू सेल्ड एंथर कहलाएगा, यहाँ भी टू सेल्ड हो गया। ये मदर एक्सिस है, यानी जिस एक्सिस से फ्लावर लगा होता है उसको मदर एक्सिस कहते हैं। और बीच में ये प्लेसेंटेशन है जिसको मार्जिनल प्लेसेंटेशन कहा जाता है। और चूंकि मेनी कार्पल्स होते हैं इसलिए ढेर सारे प्लेसेंटेशन आपको शो करेंगे यहाँ पर। अब इसके बाद इसके इस फैमिली के इम्पॉर्टेंट प्लांट अगर आप समझ लीजिए, इम्पॉर्टेंट प्लांट कौन-कौन से हैं ये ज़रूर याद होना चाहिए। तो इम्पॉर्टेंट प्लांट में आपका आता है Nigella, N I G E double L A, Nigella sativa है, ये मंगरेला है। दूसरा आपका है क्लीमेटिस, तीसरा होता है डेल्फिनियम, रेननकुलस, जिसके नाम पे इस फैमिली का नाम पड़ा हुआ है रेननकुलस, Ranunculaceae. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लांट हैं इस फैमिली के। निगेला सटाइवा मंगरेला है, एक क्लीमेटिस है, आपका डेल्फिनियम है, रेननकुलस है, एक एक कॉनिटम है। और इस फैमिली का जो इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस ये है कि इस फैमिली के कुछ मेंबर्स जैसे मंगरेल का इस्तेमाल किया जाता है कंडीमेंट में और मसाले वगैरह में, रेननकुलस का इस्तेमाल होता है, ये ऑर्नामेंटल प्लांट है। तो कुछ प्लांट इसके जैसे एकानिटम है, ये आपका मेडिसिनल प्लांट में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ओवरऑल किसी फैमिली को डिस्क्राइब करने का जो कॉन्सेप्ट है इसी हेडिंग के तहत होता है। हर फैमिली के दो चार प्लांट का नाम हमेशा याद होना चाहिए। फ्लोरल फार्मूला, फ्लोरल डायग्राम ठीक ठाक अच्छे पैटर्न में होना चाहिए, कहीं गलत सही ना हो। जो एस्टिवेशन आपने लिखा है उसको बनाइए। फ्लोरल फार्मूला पर विशेष ध्यान दीजिए, कहीं ये गड़बड़ ना हो, क्योंकि ये फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम से पूरी फैमिली का वो कैरेक्टर पता चल जाता है। तो इस तरह से ये आपके Ranunculaceae फैमिली थी। आगे हम कुछ और इम्पॉर्टेंट फैमिली को डिटेल पढ़ाएंगे, तब तक आप इसे पढ़ लीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।